हम Docker इंस्टाल करने के लिए 102s7 यूज़ करेंगे 102s7 हमने पहले ही इंस्टाल कर रही है यह VM तो हम उसकी settings देखना चाहते हैं अगर आपको 102s7 नहीं इंस्टाल करना ही आती तो इसमें networking वगारा कैसे करनी है hostname, domain name, host file के अंदर कैसे entry वगारा करनी है तो हमारे पहले ही दो playlists बना रखी है Linux networking वाली और Linux Essential वाली तो आप उन playlist में जाके properly कैसे install करना है Linux को उसको सीख सकते हो कैसे networking करनी है उसको सीख सकते हो तो हम यहाँ पे देखेंगे कि हम Docker को install करने से पहले आपके पास send to s running state के अंदर है तो हम देखते हैं कि हमारी send to s पे हमने क्या क्या settings कर रखी है तो हमने 2gb RAM दे रखी है hard disk footage भी दे रखी है और हमने network adapter net set कर रखा है net adapter set करने से क्या होता है कि अगर आपके host operating system बे इंटरनेट चल रहा है तो आपके guest operating system हमरे case में जो sent to s 7 VM है वो guest operating system है तो उसमें भी net चलेगा अब जैसे मेरे case में जो host operating system है window 10 है तो वहाँ पे internet चल रहा है तो यहाँ पे भी net option set कर दी तो यह हाँ पे भी मेरा net चलेगा तो फिर बाद में हम देखना चाहते हैं कि इसका IP address क्या है हम IP address को IP AS command के साथ चेक कर सकते हैं तो यहाँ पे हमारा जो address है 192.168.142.140 है यह बाद में हम बार बार use करेंगे इस address को आपके case में कुछ और हो सकता है address तो आपने इसको note कर लेना है फिर आपने चेक कर लेना है कि host name क्या है हमारे case में main.example.com दे रखा है DNS domain name क्या है वो example.com है तो फिर हमने देख लिएनी है कि host files में entry properly हैं के नहीं है तो आपने IP address fully qualified domain name और नाम अपना इंटर कर देना है तो यह सारी settings हमने जो हमारी playlist में explain किया हुए कि क्यों हमने यह किया हुए और कैसे, क्या requirement है किस दंग से आपने entry करनी है वो सारा कुछ explain किया हुए तो अगर आपने IP address को कुछ changes बगएरा करनी है तो आप उसकी configuration फे file में जा सकते हूँ configuration file हमारी etc.sysconfig.network.script ifcfg.ens333 के नाम से होती है तो यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो boot protocol क्या है dhcp तो वहां पर हमने network adapter पर net set कर रखा है तो यहां पर जो आपकी setting होनी चाहिए dhcp उससे क्या हो जाता है कि automatically आपको एक address update हो जाता है और आपका net चलेगा और फिर आपने कुछ हमें required package है जो बार-बार हमें जूर्त बढ़ेगी बाद में तो वह install कर लेने है किस command से yum install qmin quiet mode में e-links karl linux यह तीनों command line browser है फिर हमारे पास wget है वो download चीज़ें करने के काम आता है git version control system है tree को हम बाद में देखेंगे काफी useful package है फिर एक हमारे पास telnet है तो इनको install कर लेना है अगर जी अगनी वैसे कुछ package पहले इंस्टाल हो रहेंगे तो आपको message दिया हो दे देगा कि already install अगर कुछ रहते हैं तो उसको वो install कर देगा तो अपने confirmation के लिए yes कर देना है तो अपने verify करने के लिए आप rpm-query command भी चला सकते हो e-links का linux package आपकी install है कि नहीं तो यहां पी show कर रहे है कि वो install है rpm-query-get इससे भी आप verify कर सकते हो है कि नहीं तो हमारे case में जो हमारी virtual machine है हम check कर लेते हैं कि बहुए IP-desk क्या है control-lc hostname command से हमें क्या पता लगेगा कि बहुए इसका hostname क्या है dns domain name से हमें पता लगेगा कि भी यह इसका domain name क्या है और get extra host file से हम इसकी entries देख सकते हैं तो हम पहले देख रहे हैं कि हमारी machine कि type की है हमने set कि है तो यह भी entry properल है और जो हमारी एक networking की file लेती है उसको भी check कर लेती है वो कहां पर पड़ी होई है sysconfig network scripts fcfg ens यह वाली file है हम पस तो यहां पर हम देख रहे हैं कि setting यह वाली है और फिर हम verify कर लेते हैं packages वग्यरा rpm-query e-links आप individual individual भी verify कर सकते हो यह आपी कठे भी specify कर सकते हो कि भई curl है कि नहीं linux package है कि नहीं यह आपका wget यह सारे package हमारे case में वो सारी install है telnet भी install है tree भी install है तो जो भी हमें package चाहिए थे आपने एक चीज़ और चेक कर लेने हैं कि internet connectivity है कि नहीं वो कैसे आप google को ping करके देख लीजिए कि हमारा net चल रहा है कि नहीं चल रहा है वो भी बहुत जुरूरी है तो हमारा net भी चल रहा है तो control c से आपने cancer कर दिने हैं क्योंकि हमें जो install करने के लिए क्या चाहिए होगा internet चाहिए होगा तो हमारे पास यह machine बिलकुल properly VM ready है अब हम install करने के लिए अब हम docker को install कर सकते हैं अब है क्योंकि हो लिस में जुर्ण无ुड़